हेलो नमस्कार स्टिकाल आप स्वागत एक पर फिर से आपका दमेश के इस खास पेशकस में मेरा नाम अभी मन्नी और मेरे साथ इस वक्त मौझूद है नीरज पांडे जो असुकाई भी शुद्याले के एक छात्र है और जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में बाचीत की थी एक चैत्रून का अंदूलन क्या लगत है आपको कि चात्रों का यह अंदूलन है अगर हम देखेतों एक तरफ से यह अंदूलन सही है क्योंकि जबी पॉलिसीज बनाई जाती है थो मैं मानता हूं कि गवर्मेंट को जो स्टूडेंट है बड़ी बच्चों की उसको भी इंक्क करना चाहिए, उनका भी जो आईडिया है, उनका भी थौट्स है, उसको भी इंपुट में लेना चाहिए, कोई भी पॉलिसी बनाने से पहले, और अगर गवर्मेंट पहले ही ऐसा करेगी तो इन प्रोटर्स की कभी नौपती नहीं आएगी, जब स्ट्रूइंट के थौट्स क जो जो आठी सोचता हूं कि जो यह फीस यह जो होस्टेल फीस भड़ाई गई है, यह तरफ से सही है क्यूंकि जो पुरानी फीस जो भी चल रही है वह काफी परान जाल काफी पहले से चल दी है, और अगर ठामी को देखे है, तो अगर पैसा चाहिए, तो एक ओन्ने को बढ कि गवर्मेंट ने बच्चों का थोट्स देखे ही नहीं है, इन्पुट लिया ही कि क्या ये बच्चेस को फोट कर पाएंगे, क्या ये जो पॉलिसी जो भी बनाई जारी ही बच्चों के हित्मे है ये नहीं है, पर एक चीज और भी है क्योंकि जो मिने अभी कली एक ब्लॉक उसमें लेखा था है कि गवर्मेंट ने ये जो फीसे ये बढ़ाई है, ये सिर्फ जो अबव पावर्टी लाइन है, उनके लिए बढ़ाई है, जो अपने तमाम दर्सकों को एक बार बताना चाहूंगा कि इस पुरे अंदोलन से जूरी भी तमाम तरह की भ्रामक खब्रें कई तरह की जानकारिया जो हैं, लोगों तक पहुचाई जा रही है, जिनमें एक तरह की जानकारी ये भी है कि जो ये रोल बैक वाली बात बताई जा रही है, कि जो बिलो पोवर्टी लाइन के लोग है, या फिर इकनोमिकली वीकर से जो लोग आते हैं, उनके लिए अलग मैं एक बात साफ कर देना चाहता हूँ दमेश के इस प्रोग्राम के बाद दिम से अपने तमाम दर्सकों को कि इस प्रकार की कोई दोहरा मापतन इस तरह कर नहीं है विश्विश्विदाल परसासन के द्वारा और जो यह भ्रामक प्रचारतंत्र जुटा हुआ है जो कहते हैं Geoleles का, जो हिटलर के समय में Geolelər अपने ब्रामक प्रचारतंत्र से लोगों को गुंड़ा करता था मैं आपको एक बात बातना चाहूँगा, आपने जिस ब्लोग को पढ़ा क्या आपको आपको अस ब्लॉग के बारे में कुछ बता सकते हैं काँ सा ब्लॉग था यहां पे जो administrative map dund हैं, चात्रों के fees को लेकरके, हॉस्टल के fees को लेकरके और तमाम तरह की जो चीजे हैं, उसकी तुलना, उसके वनिस्पत, जेनु में जो चीजे हैं, चुकि वह एक Central University भी है, देश की राजानी में है, उस तुलना को, उस comparison को आप इस तरीके से देखते हैं? मैं यह देखता हूँ कि Ashoka University में भी प्रोटेस्ट होते हैं, और यहां पर भी जो पॉलिसी बनाई जाते हैं, उसमें भी बच्चों को इंक्लूड नहीं किया जाता है, और हम हर दिन आए देखिंगे कि यहां पर प्रोटेस्ट हो रहे हैं, पर यहां पर पीस्फुल प्रोट पर जो प्रोटेस्ट होते हैं, और जो हमारी एडमिन सहीं जो चला रहे हैं, वो इवेंचले आके बच्चों को सपोर्ट पीकाते हैं, तो इवेंचली जो भी होता है, पीस्फुली सेटल हो जाता है प्रोटेस्ट करते हैं, यहां पर प्रसासन इनके साथ देता है, और इस प्रकार की बाते हैं इन्होंने कही है, हम इस चर्चा को आगे बढ़ाएंगे, इस चर्चा को आगे जाडी रखेंगा आने वाले समय में, अन्य चात्रों से बात करेंगे, उनके विचारों को हम जानने की कोशिस करेंगे, बने रही हमारे साथ दम्मेश के इस यूट्यूब चैनल पे, और कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट करके बताएए कि आपको निरज की बात कितनी सही लगी, और इस पुरे बहस में आप ऐसे कौन से प्रस्ने जो आपके मन में उठ रहे हैं और आप हमारे बाध्यम से यह अन्य चात्रों से जानना चाहेंगे, बने रही है, दम्मेश के साथ सुनते रही है, धन्यवाद